आपको पता है कि लेंस मुख्य रूप से दो परकार के होते हैं उत्तल लेंस और आउतल लेंस उत्तल लेंस परकास किरण को एक बिंदू पर केंद्रित करते हैं इन्हें अभी सारी लेंस कहते हैं जबकि अवतर लेंस प्रकास के किलुनों को फैलाते है इन्हें अब सारी लेंस कहते है नमस्कार दोस्तों आज के विज्ञान प्रियोग में हम लेंसों के इसी गुण का अध्यान करेंगे उक्त प्रियोग के लिए हमें चाहिए होंगे एक पारदर्सी पात्र मैं यहाँ पर यह प्लास्टिक का डिब्बा ले रहा हूँ इसके अलावा हमें चाहिए एक उत्तर लेंस एक ओतर लेंस लेंस का इस्टेंड दो लेजर लाइट डिवाइस और कुछ अगर बक्ति सरो पर्थम लेंस के इस्टेंड में उत्तर लेंस को रख देते है और अगर बत्ती को जला कर उसके पास रख देते है तत्पस्चात पारदर्सी प्लास्टिक डिब्बे से लेंस को इस परकार ढख देते है कि अगर बत्ती का धुआ डिब्बे के अंदर आता रहे ध्यान रहे कि धुवां अधिक नहीं होनी चाहिए अब हम लेजर डिवाइस के द्वारा दो समनांतर लेजर प्रकास किरण बिब्बे के अंदर रखे उत्तल लेंस पर आप्तित करते है हम देखते है कि जैसे ही प्रकास किरण लेंस में से गुजरती है तो वहां अंदर की ओर मुड़ जाती है और दोनों किरणे एक बिंदू पर केंदृत होती है इसी गुण के कारण उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं अब हम इस परियोग को उत्तल लेंस के इस्थान पर आउतल लेंस रख कर दोहराते हैं हम पाते हैं कि सम्नांतर रूप से आपटित परकास किरण उतल लेंस से गुजरने के बाद परस पर दूर होती जाती है अर्थात उतल लेंस किरणों को फैला देती हैं इसी गुण के कारण उतल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं इस वीडियो में इतना ही कृपिया अपने सुझाओ नीचे कामेंट बाक्स पर लिखे साथ ही वीडियो को लाइक और सेयर करना ना भूलिएगा धन्यवाद